प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक चयन परीक्षा 2001 चित्रकला। तो थोड़ा डिस्क्रिप्शन है, अगर देखना चाहें तो देख लीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रागैतिहासिक भारतीय चित्रकला किस सतह पर बनाई गई? प्रागैतिहासिक भारतीय चित्रकला किस सतह पर बनाई गई? चट्टानों पर। इनमें से कौन असंबंध असंबंध है? तो देख लेते हैं। बाघ असंबंध है, क्योंकि मिर्ज़ापुर, भीमबेटका और सिंघनपुर प्रागैतिहासिक काल की गुफाएं हैं। बाघ गुफा की खोज 1818 में डेंजरफील्ड ने की थी। टोटल यहाँ पर नौ गुफाएं हैं। गुफा नंबर दो से सुबंधु का ताम्रपत्र मिला है। होशंगाबाद किस चित्रकला के लिए जाना जाता है? होशंगाबाद शैल चित्रों के लिए फेमस है। 1922 ईस्वी में मनोरंजन घोष ने इस गुफा की खोज की थी और ये गुफा नर्मदा नदी के किनारे है। अजंता चित्रों में प्रसिद्ध चित्र कौन सा है? बोधिसत्व पद्मपाणि। बोधिसत्व पद्मपाणि अजंता की गुफा नंबर एक में बनाया गया है। अजंता में कितनी गुफाएं हैं? तो अजंता में टोटल तीस गुफाएं हैं। ट्वेंटी नाइन पहले थी, बाद में अब अभी पूरी तीस गुफा है, जिसमें फोर्टीन और फिफ्टीन के बीच में एक फिफ्टीन ए करके पेंटिंग गुफा मिली है। तो उसके बाद थर्टी केव्स हो गए, तो थर्टी ऑप्शन में नहीं है तो ट्वेंटी नाइन राइट होगा। अजंता चित्रों का मूल विषय क्या था? तो इनका मूल विषय जो सब्जेक्ट मैटर थे वो बुद्ध चरित था। और टोटल बौद्ध धर्म में कितनी जातक कथाएं हैं? तो पाँच सौ सैंतालीस जातक कथाएं हैं। अजंता किस प्रदेश में है? तो ये महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित है। देख लेते हैं, मणासंद राजकुमारी गुफा नंबर सोलह में बनाई गई है। छंदंत जातक गुफा नंबर दस में है। पद्मपाणि अवलोकितेश्वरा है गुफा नंबर एक में। और महावीर स्वामी का यहाँ पे पेंटिंग नहीं बनाया गया है। जैन चित्रकला भारत में किस क्षेत्र में क्षेत्र की है जैन चित्रकला? तो ये भारत की है, पश्चिमी क्षेत्र की है। और पाल शैली के बारे में पाल, पूर्वी शैली पाल कला है, पश्चिमी है जैन कला। और अपभ्रंश शैली को ही जैन कला कहते हैं। 1913 में इस गुफा की खोज हुई थी। इनमें से कौन असंबंध है? चौर पंचासिका। चौर पंचासिका बिल्हड़ की है। सूर सुंदरी, त्रिषष्टिका शाला और पुरुष चरित्र, कथा सरित सागर, ये मध्यकालीन साहित्य की चित्रकला है। चौर पंचा चौर पंचासिका जैन शैली की है। राजस्थानी चित्रकला के चित्र हैं।
राजस्थानी चित्रकला में यूँ तो भित्ति चित्र और पोथी चित्र हुई हैं, लेकिन वो फेमस है लघु चित्र के लिए। किशनगढ़ शैली की चित्रकला किस राजा के समय में प्रसिद्ध हुई? राजा सावन सिंह। और यहाँ के फेमस आर्टिस्ट हैं निहाल चंद्र, जिन्होंने पेंटिंग बनी ठनी बनाई थी। बनी ठनी फेमस क्यों है? तो ये भी मिनिएचर पेंटिंग के लिए फेमस है। और आर्टिस्ट निहाल चंद्र, जिन्हें नगरीदास कहा जाता है, नागरीदास, उन्होंने बनी ठनी को राधा के रूप में रिप्रेजेंट किया है। इनमें से कौन असंबद्ध है? तो राइट आंसर इज आगरा शैली, क्योंकि जयपुर, बूंदी शैली और किशनगढ़ ये तीनों राजस्थानी का पार्ट है। अलग-अलग राजस्थानी चित्रों की पहचान का उत्तम साधन क्या है? तो आंखें हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की आईज बनाई जाती थी। लाइक कहीं पर, सॉरी, कहीं पर परली आंखें बनाई जाती थी, तो कहीं पर बंद की हुई आंखें दिखाई जाती थी, अर्ध खुली हुई आंखें, इस तरह से। चौर पंचाशिका का चित्रण किस शैली में हुआ? सो चौर पंचाशिका का चित्रण हुआ है राजस्थानी स्कूल में। कौन सा केंद्र राजस्थानी शैली का है? सो बीकानेर राजस्थानी शैली का पार्ट है। बसौली पहाड़ी शैली का है। गढ़वाल भी पहाड़ी शैली का है। अहमदनगर दक्षिणी आर्ट, दक्षिणी स्कूल का है। इनमें से कौन असंबद्ध है? सो कोटा स्कूल कोटा शैली है। सो राजस्थानी शैली में चार पार्ट चला था, मेवाड़, मारवाड़, हड़ौती और ढूंढाड़। तो हड़ौती वंश का है कोटा, बूंदी और झालावाड़। सो कोटा है राजस्थान के हड़ौती सेक्शन का। राजस्थान के पिछवाई चित्र किस क्षेत्र में है? सो पिछवाई पेंटिंग नाथद्वारा की है, जिसे पोर्टल ऑफ गॉड कहते हैं। राजस्थान शैली में चार इज्म चला था, मेवाड़, मारवाड़, हड़ौती, ढूंढाड़। तो मेवाड़ का ही सेक्शन है नाथद्वार। नाथद्वार के आर्टिस्ट हैं नारायण, चतुर्भुज, घासीराम और कमला और इलायची यहाँ की फीमेल आर्टिस्ट थी। और पोर्टल ऑफ गॉड में किस तरह की पेंटिंग, जैसे भगवान को बिठा दिया गया हो, सपोज यहाँ पे भगवान बैठे हों और पीछे इनके स्क्रॉल टाइप में पोर्टल ऑफ गॉड की पेंटिंग लगाई जाती थी उनके मंदिरों में। कुछ इस तरह के मंदिर होते थे, पीछे paintings portal of God scroll type में हैंग करते थे। बारह मासा चित्रों में पाया जाता है, तो ये बारह महीनों का अंकन किया गया है ऋतुओं का। और पर्शियन। दास्तान अमीर हमजा नामक मुगल पोथी इनके समय में बनी। So right answer is C Akbar.
हमजानामा का फारसी अनुवाद किसने किया था? तो अताउल्ला काजबीन ने किया था। हमजानामा में टोटल 360, 360 कहानियों का जिक्र किया गया है और 2400 पेंटिंग है हमजानामा में, 2400, जिसका दो डिवाइडेशन हुआ था। और टोटल कितने खंड थे? तो 12 खंड थे। चार खंड हुमायूं के टाइम में चित्रित हुआ और आठ खंड अकबर के टाइम में चित्रित हुआ। हुमायूं के टाइम में जो चार खंड चित्रित किया वो मीर सैयद अली थे और अब्दुल समद अकबर के टाइम में आठ खंड चित्रित किए थे। बसावन किस मुगल बादशाह का दरबारी चित्रकार था? सो दसावन, बसावन, मीर सैयद अली, अब्दुल समद अकबर के काल के थे। रज़मनामा ग्रंथ क्या है? तो ये है महाभारत का फारसी अनुवाद। रज़मनामा के लेखक हैं अब्दुल कादिर बदायूनी। पंद्रह सौ बयासी से सतासी तक में ये कंप्लीट हुआ था। और टोटल कितनी पेंटिंग है? तो 169, एक सौ उनसठ पेंटिंग है। ऐसा कहा जाता है कि इस पेंटिंग को बनाते वक्त दसावंत की 24 पेंटिंग बनाई थी उन्होंने और 21 पेंटिंग में सिग्नेचर मिलता है। तो 21 पेंटिंग के दौरान उन्होंने साइन किया और तीन पेंटिंग में साइन नहीं थी क्योंकि उस दौरान वो पागल हो गए थे, फिर उनकी डेथ हो गई थी। रज़मनामा संग्रहित कहाँ है? तो ये जयपुर में राजा मान सिंह संग्रहालय में है। और इसकी द्वितीय कृति चित्रकार मंसूर किस प्रकार के चित्रों के लिए प्रसिद्ध थे? तो ये जहांगीर काल के पशु पक्षी चित्रकार हैं। मुगल चित्रकला के पतन के पश्चात जो शैली विभिन्न केंद्रों में स्थापित हुई वह कहलाती है क्षेत्रीय मुगल शैली। मुगल शैली के पतन के पश्चात जो शैली विभिन्न केंद्रों में स्थापित हुई वह कहलाती थी, वैसे तो कंपनी शैली हुई है लेकिन विभिन्न क्षेत्रों में क्षेत्रीय मुगल शैली इन्फ्लुएंस था, उसका मतलब रिफ्लेक्शन था। कांगड़ा चित्रकला का दूसरा नाम है पहाड़ी स्कूल, पहाड़ी चित्रकला, सारचंद्र। कांगड़ा शैली का तीसरा महत्वपूर्ण केंद्र टीरा सुराजनूर, जहाँ पे राजा संसार चंद्र के कला जगत में एक नवीन क्रांति क्रांति उत्पन्न हुई थी और उच्च शिखर तक वो पहुंची थी। यह कला नादौन में भी पहुंची, जहां इसमें महत्ता अर्जित हुई। कांगड़ा चित्रकला पर किस शैली का प्रभाव था? मुगल शैली का। इनमें से कौन असंबद्ध है? तो राजस्थानी, मुगल और कांगड़ा या फिर Ajanta. So right answer is D, Ajanta चित्रकला। कांगड़ा शैली के चित्रों के विषय हैं उपयुक्त सभी कृष्णलीला से भी संबंधित पेंटिंग बनी है, नायक नायिका और रागमाला से भी। कौन सा पहाड़ी शैली के चित्रों का केंद्र नहीं है? सो मेवाड़, बसौली और कांगड़ा। गुलेर कौन सा नहीं है? तो मेवाड़ नहीं है, क्योंकि मेवाड़ राजस्थानी शैली का केंद्र है। बसौली, गुलेर और कांगड़ा पहाड़ी शैली के पार्ट हैं। भारतीय चित्रकला के पुनर्जागरण का श्रेय कि, किए जा मतलब किसे जाता है? बंगाल स्कूल को। बंगाल स्कूल का टाइम है 1895 टू 1920। वैसे तो फाउंडर ईवी ईवी हैवेल कहे जाते हैं, अगर वो ऑप्शन में नहीं होंगे तो अवनींद्रनाथ टैगोर करेक्ट होंगे। बंगाल शैली के जनक कौन थे? Abanindranath Tagore, wash temper wash painting के लिए फेमस हैं, बंगाल स्कूल के फाउंडर। अवनींद्रनाथ टैगोर ने किस माध्यम में अपने चित्र बनाए थे? तो उनका मीडियम देख लेते हैं। वॉश टेक्निक में जल रंग में उन्होंने पेंटिंग्स बनाई है। नौ बंगाल शैली किसकी देन थी? तो ये थी नंदलाल बोस की। नंदलाल बोस बिहार में पैदा हुए थे अठारह सौ तिरासी ईस्वी में और 1922 ईस्वी में ये शांति निकेतन में प्राचार्य बने। नंदलाल बसु का नाम किस संस्था से जुड़ा? 1922 ईस्वी में ये शांति निकेतन में टीचर बने। So right answer is D. के पंडाल को किसने सजाया? नंदलाल बोस। डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं थोड़ा। तो महात्मा गांधी नंदलाल बोस की चित्रकला से बहुत प्रभावित थे, इसीलिए उन्होंने नंदलाल बोस को लखनऊ, फैजपुर और हरिपुर के कांग्रेस अधिवेशन के सभा मंडप सुसज्जित करने के लिए सौंपे थे। उन्हीं में से इनकी हरिपुरा पट चित्रावली भी इन्हीं में से एक है। और हरिपुरा जो पट चित्रावली बनाई गई है वो किस माध्यम में है? तो वो टेम्परा में है। और उसमें जो कैरेक्टरिस्टिक दिखाया गया है वो मतलब लोकल ट्राइबल्स, वो भारतीय ग्रामीण क्षेत्र का चित्र दिखाया गया है और टेम्परा माध्यम में है हरिपुरा कांग्रेस। क्षितिंद्रनाथ मजुमदार किस विश्वविद्यालय में शिक्षक थे? तो ये थे इलाहाबाद विश्वविद्यालय में। कब गए थे वहाँ पे टीचिंग के लिए? तो 1942 ईस्वी में। 1942 से 1965 तक यहाँ पर चित्रकला विभाग में अध्यक्ष रहे हैं। इन्होंने इलाहाबाद में ही रुचिका आर्ट गैलरी गैलरी स्टार्ट की और इनको मतलब ये स्टूडेंट किसके थे? तो अवनींद्रनाथ टैगोर के स्टूडेंट थे क्षितिनाथ मजुमदार। और अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में पैदा हुए थे। और शिशिर कुमार घोष ने इन्हें वैष्णव कलाकार, संत कलाकार और भाव का सम्राट कहा। जया अप्पा स्वामी ने इन्हें कहा कि इनकी जो पेंटिंग्स है उसमें संगीत का भास दिखाई देता है। अशित कुमार हल्दर किस आर्ट कॉलेज के प्रिंसिपल बने? तो वो थे लखनऊ कॉलेज ऑफ आर्ट्स के।
1925 1925 में ये लखनऊ कॉलेज ऑफ आर्ट के प्रिंसिपल बने, जिसमें चिंतामणि कर एवं राय राजेश्वर बलि के मंत्री मतलब उनको आमंत्रित किया गया और व्याख्यात चित्रकार असित कुमार हल्दर को लखनऊ कॉलेज ऑफ आर्ट का प्रथम प्रिंसिपल चुना गया। और इन्होंने फर्स्ट टाइम ऑयल कलर का इन्वेंशन भारत में किया है, राजा रवि वर्मा ने। इनके जो सब्जेक्ट मैटर होते थे वो इंडियन होते थे, लेकिन जो स्टाइल और टेक्निक होती थी वो यूरोपियन टेक्निक्स होती थी। मतलब कलर स्कीम, कलर पैलेट उन्होंने यूरोप का कैप्चर किया है, लेकिन जो थीम्स होते थे वो इंडियन थीम्स होती थी उनकी पेंटिंग में। बंग, कौन बंगाल शैली का चित्रकार नहीं है? तो देख लेते हैं बंगाल शैली के बात में बारे में बात हो रही है तो सुधीर रंजन खास्तगीर बंगाल शैली के हैं, मुकुल चंद डे भी हैं और शारदा चरण वकील। तो राइट आंसर होगा डी, ईश्वरी प्रसाद। ईश्वरी प्रसाद जो थे वो पटना के चित्रकार, ईश्वरी प्रसाद कांगड़ा शैली के एक वंश परंपरागत चित्रकार थे। और ये पटना शैली पटना शैली चली थी, एक सेकेंड, पटना शैली कंपनी शैली को कहते हैं। इसकी खोज हुई थी उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में, पीसी मानक ने की थी। तो ईश्वरी प्रसाद उसके लास्ट आर्टिस्ट थे पटना शैली के। इनमें से कौन असंबंध है? तो बात कर लेते हैं असंबंध। विनोद बिहारी मुखर्जी उन्नीस सौ पाँच चार ईस्वी में पैदा हुए थे, ये भी बंगाल के हैं। समरेंद्र नाथ गुप्त भी बंगाल के हैं। शैलेंद्र नाथ डे उन्नीस सौ सात में पैदा हुए थे, ये भी बंगाल के हैं। और N S Bendre, N S Bendre किस इज्म के हैं? तो ये है बड़ौदा ग्रुप के, बड़ौदा ग्रुप के हैं, उन्नीस सौ दस ईस्वी में पैदा हुए थे। तो राइट आंसर डी होगा। और ये भारत के बिंदुवादी कलाकार भी कहे जाते हैं एन एस बेंद्रे। इनमें से मूर्तिकार कौन है? देवी प्रसाद रॉय चौधरी स्कल्प्टर आर्टिस्ट हैं, 1899, 1899 ईस्वी में पैदा हुए थे, ताजहाट बांग्लादेश में। इनकी बहुत फेमस स्कल्पचर है लाइक ट्रियम्फ ऑफ लेबर, शहीद स्मारक जिसे मार्टिन्स मेमोरियल बोलते हैं, एनी बेसेंट। और ये काम करते थे concrete, cement, plaster of Paris में। तो बात कर लेते हैं इनकी कला गुरु कौन थे? डीपी राय चौधरी किसे, डीपी राय चौधरी के तो हिरमन राय चौधरी थे। और इनके यूरोप के जो कलाकार, मतलब यूरोप से जो इंस्पायर्ड टीचर रहे हैं उनका नाम था बायस। तो ये दोनों ध्यान में रखिएगा, याद कर लीजिएगा। हिरमन राय चौधरी उनके इंडिया में वो उससे मूर्तियों से इंस्पायर्ड थे और यूरोप के जो आर्टिस्ट थे वो बायस से, बायस उनके गुरु थे। राजा रवि वर्मा का जन्म ओलियोग्राफी प्रिंटिंग प्रेस स्थापित की, उन्हें प्रेरणा ली। अठारह सौ सत्तासी ईस्वी में बंगाल में पैदा हुई थी और इनका जो टेक्निक था वो टेम्परा टेक्निक में काम करती हैं। देवी प्रसाद रॉय चौधरी यहाँ प्रिंसिपल बने, तो वो बने थे मद्रास कॉलेज ऑफ आर्ट में उन्नीस सौ उनतीस में। और ये मद्रास कॉलेज ऑफ आर्ट के बाद ललित कला एकेडमी न्यू दिल्ली में भी प्राचार्य बने थे उन्नीस सौ चौवन में। रविन्द्रनाथ टैगोर के चित्र किस प्रकार के हैं?
तो इनके जो चित्र हैं वो आधुनिक विमूर्त शैली के हैं। रविन्द्रनाथ टैगोर 1861 ईस्वी में पैदा हुए थे बंगाल में। और ये चित्रकार चित्रकार तो ये बाद में रहे, पहले ये एक पोइट थे, कवि। और ये अपनी पेंटिंग में कौन सा मीडियम ज़्यादा यूज़ करते हैं तो इंक, स्याही वगैरह से पेंटिंग्स बनाते थे। असित कुमार हल्दर जाने जाते हैं कवि कलाकार के रूप में। असित कुमार हल्दर ने जो मतलब पेंटिंग बनाई है तो कौन सी शैली थी? तो गीत्यात्मक शैली। गीत्यात्मक शैली इनकी पेंटिंग में दिखाई देता है। अमृता शेरगिल ने चित्रकला की शिक्षा पाई तो उन्होंने पेरिस से अपनी एजुकेशन कंप्लीट की थी और 1934 में जब वो भारत वापस आई तो शिमला में बस गई थी। और इनका हिल स्टेशन में कहा जाता है स्टूडियो भी है और ये पैदा हुई थी 1913 ईस्वी में बुदापेस्ट हंगरी में। अमृता शेरगिल पर भारत आगमन पर प्रभाव, तो कौन सा प्रभाव था? अमृता शेरगिल पर अजंता का प्रभाव था। 1936 से 37 तक इन्होंने समस्त भारत में भ्रमण किया। अमृता शेरगिल ने सर्वप्रथम अजंता के विशाल एवं भव्य भित्ति चित्र को देखा और भारतीय कला तथा जीवन से प्रभावित हुई। अमृता शेरगिल की कला ने यहाँ की यहाँ की पेंटिंग मतलब एक न्यू रिवोल्यूशन लाए यहाँ थी। आर्टिस्ट सुनैना देवी। प्रसिद्ध फिलोसफर हैं स्टेला क्रैमरिश, आर्ट क्रिटिक हैं स्टेला क्रैमरिश। उन्होंने कहा कि सुनैना देवी भारत की पहली प्रथम चितेरा है और ये किसकी सिस्टर थी? तो अवनींद्रनाथ टैगोर की। किस भारतीय कलाकार के चित्रों की प्रतिलिपियां अधिकांश घरों में लगाई जाती हैं? आर्टिस्ट राजा रवि वर्मा। इनको मतलब इनके आर्ट को कैलेंडर आर्ट भी कहा जाता है। और इन्होंने फर्स्ट टाइम मतलब ह्यूमन बीइंग को उसमें कन्वर्ट किया है देवी देवता और माइथोलॉजिकल सीन्स में। वो कौन से आर्टिस्ट थे? तो राजा रवि वर्मा। अंग्रेजी शासन के बाद मतलब अंग्रेजी शासन के कारण जिन नवीन चित्र शैली का जन्म हुआ वो कौन सी शैली थी? तो वो कंपनी शैली थी। कंपनी शैली की खोज पीसी मानक ने उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में कहा किया है। और कंपनी शैली को पटना शैली के नाम से भी जाना जाता है। कंपनी शैली में जल रंग का यूज़ हुआ है और जन जनरल लाइफ मतलब ये कह लीजिए कि साधारण जनजीवन, जैसे सब्जी बेचने वाले, मजदूर काम करते हुए, इस तरह की पेंटिंग बनाई गई है। जनरल लाइफ मतलब डेली रोज़मर्रा को डिपिक्ट किया गया है यहाँ पर।
किस प्रसिद्ध चित्रकार ने फिल्में भी बनाई थी? मकबूल फिदा हुसैन, एम एफ हुसैन ने बनाई थी। उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में अपनी film through the eyes of a painter के लिए इनको गोल्डन बियर पुरस्कार बर्लिन से मिला था। बर्लिन फिल्म महोत्सव से प्राप्त हुआ है। कौन से आर्टिस्ट हैं? तो एम एफ हुसैन। इनमें से कौन असंबद्ध है? अमृता शेरगिल। के सी के एस कुलकर्णी की कला में पाए जाते हैं, तो ये ग्राम दृश्य बनाते थे के एस कुलकर्णी। इनका जन्म अठारह उन्नीस सौ अठारह में कर्नाटक में हुआ था। के के हैबर के अंतिम दिनों की चित्रशैली है, तो कैसी चित्रशैली थी उनकी? रेखात्मक। बॉम्बे ग्रुप चला था बॉम्बे में, उसके फाउंडर हैं के के हैबर। बॉम्बे ग्रुप के फाउंडर के के हैबर हैं। कंपनी शैली के भारतीय केंद्रों में प्रसिद्ध हैं पटना स्कूल, पटना शैली। भारत के एकमात्र कलाकार जिनके चित्र पिकासो के साथ प्रदर्शित हुए वो थे मकबूल फिदा हुसैन। मकबूल फिदा हुसैन का जन्म 1915 ईस्वी में सोलापुर महाराष्ट्र में हुआ था और इनको जो नागरिकता मिली थी वो लंदन में मिली थी। ये माइग्रेट होकर लंदन चले गए थे। और इन्होंने अपनी शिक्षा किससे ली थी पहले आर्ट की, तो उनके गुरु थे देवी लालकर। देवी लालकर से शिक्षा ली, एजुकेशन मतलब B F A M F A का एंट्रेंस की तैयारी करने के बाद ये जे जे स्कूल ऑफ आर्ट में इनरोल्ड हुए थे। तो देवी लालकर से शिक्षा इन्होंने इंदौर में ली थी, इंदौर में। एन एस बेंद्रे किस विश्वविद्यालय में प्राध्यापक थे? तो ये Baroda school of art Baroda में थे। बड़ौदा कॉलेज ऑफ आर्ट है कहाँ? तो ये बड़ौदा में ही है। और एन एस बेंद्रे का फुल फॉर्म है, पूरा नाम इनका है नारायण श्रीधर बेंद्रे। चित्र में रेखा, जब हम कोई पेंटिंग्स बनाते हैं सपोज, तो जब लाइन ड्राइंग करते हैं तो ये क्या करती है, एक आकृति बनती है, एक शेप बना। मैंने कोई भी पेंटिंग माउंटेन बनाया सपोज, तो एक शेप बना लैंडस्केप का, फिर प्रवाह भी पैदा होती है और चित्र को क्या बनाती है, तो थ्री डायमेंशनल उभार देती है। पेंटिंग तो वैसे टू डायमेंशनल होती है, लेकिन जब पेंटिंग में कलर स्कीम लाइट मिडल और डार्क टोन अप्लाई कर देते हैं तो थ्री डायमेंशनल इफेक्ट देती है, मतलब ऐसा प्रभाव उभरी हुई लगती है। तो राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। भारतीय चित्रकला में रंग के साथ महत्व है, किसका महत्व है रंग के साथ?
रंग के साथ रेखा का महत्व है, क्योंकि प्रागैतिहासिक काल में जब भी पेंटिंग बनाई जाती थी उसमें कुछ ना कुछ drawing X Y Z hunting scene या फिर कुछ भी ऐसा डिपिक्ट करते थे। कौन सा वाक्य सही नहीं है? आकृति को रूप मिलता है, तो इसमें रॉन्ग बताना है, राइट नहीं। तो आकृति को रूप मिलता है तो इसमें गलत कौन सा है? तो प्रकाश और छाया। क्वेश्चन कह रहा है आकृति को रूप मिलता है, तो आकृति जब हम कोई शेप बना रहे होते हैं, कोई भी लैंडस्केप, तो आकृति को रूप किससे मिलता है? प्रतीक से, रेखा से और रंग से। छाया प्रकाश से नहीं मिलता है। छाया प्रकाश तो बेसिकली एक टोन है, उससे पेंटिंग थोड़ी रिलीफ हो जाती है, थ्री डी इफेक्ट मतलब प्रभास होता है कि वो थ्री डायमेंशनल लग रहा है, उभरा हुआ, लेकिन उससे रिलीफ उस मटेरियल से आकृति को प्रवाह नहीं मिलता। भारतीय सौंदर्य शास्त्र के प्रथम दार्शनिक थे भरत मुनि। भरत मुनि का ग्रंथ है नाट्यशास्त्र। नाट्यशास्त्र में टोटल कितने रसों का वर्णन किया गया है? तो टोटल आठ रस का वर्णन किया गया है और चार कलर्स हैं, काला, सफ़ेद, पीला, लाल। आकृति से स्पष्ट होता है, हमने कोई लैंडस्केप बनाना है तो उससे क्या है, जब भी कुछ बना रहे हैं तो ये आकृतियों से क्या एक रूप ही तो मिल रहा है, तो राइट आंसर बी। आकृति में प्राण होता है, तो वो लय से आकृति में प्राण आता है। लय मीन्स हमने कोई फ्लावर बनाना है, सपोज हम रोज़ बना रहे हैं या फिर लोटस बना रहे हैं, तो क्या जब ये इस तरह से मूव करेंगे, इसके लीव्स बनाएंगे, बहुत प्यारे प्यारे मोटिव्स देंगे, आलेखन क्रिएट करेंगे, तो उससे क्या होगा, एक लय दिखाई देगा पेंटिंग्स में। स्थिर चित्रण प्रमुख रूप से देखने को मिलता है पाश्चात्य शैली में। सर्वप्रथम स्थिर चित्रण मिलता है मुगल शैली में। दृश्य चित्र में परिप्रेक्ष्य से स्पष्ट होता है। सो परिप्रेक्ष्य पर्सपेक्टिव की बात हो रही है। हमने कोई पेंटिंग क्रिएट करनी है, इस तरह से वायर बना दिए, तो इसे देख के परिप्रेक्ष्य का क्या डायमेंशन आ रहा है फील कीजिए। वस्तु की स्थिति, वस्तु का आयतन, वस्तु के रंग रूप या उपयुक्त सभी।
सो राइट होगा वस्तु की स्थिति। सो पर, पर्सपेक्टिव कितने टाइप्स के होते हैं? परिप्रेक्ष्य दो प्रकार के होते हैं, एक होता है वायवीय परिप्रेक्ष्य और दूसरा होता है रेखीय परिप्रेक्ष्य। तो वायवीय परिप्रेक्ष्य के बारे में पहले बात कर लेते हैं। तो वायवीय परिप्रेक्ष्य वो परिप्रेक्ष्य होते हैं जो हम कलर्स के थ्रू डिपिक्ट करते हैं। लाइक हमने लैंडस्केप बनाना है तो जो ब्लर बैकग्राउंड दिखाना है दूर का, तो वो ब्लू या फिर ग्रेश कलर यूज़ करेंगे, फ्रंट का बिल्कुल ब्राइट कलर्स यूज़ करेंगे, तो वो वायवीय परिप्रेक्ष्य में आ जाता है। रेखीय परिप्रेक्ष्य किसे कहते हैं? जो हम स्केचिंग या फिर कोई रेलवे स्टेशन का, रेलवे क्रॉसिंग का मूवमेंट कैप्चर कर रहे हैं, वो रेखीय परिप्रेक्ष्य। सिंपल तरीके से बस ये समझ लिए, वायवीय परिप्रेक्ष्य में कलर्स का यूज़ होता है, रेखीय परिप्रेक्ष्य लाइंस के थ्रू डिपिक्ट किया जाता है। अब देखिए सेम उससे रिलेटेड क्वेश्चन आ गया, एक मकान का अंकन परिप्रेक्ष्य के सिद्धांत के अनुसार है। तो हम जब कोई मकान ड्रॉ करेंगे, एक्स वाई जेड कोई भी बिल्डिंग्स बिल्डिंग्स बना रहे होंगे, तो इसमें किसका यूज़ हो रहा है, वायवीय का या रेखीय का? तो यहाँ पे रेखीय का यूज़ हो रहा है क्योंकि हम लाइन ड्राइंग्स के थ्रू बिल्डिंग्स को बना रहे हैं, ना कि कलर्स के थ्रू। तो राइट आंसर बी। इनका परिप्रेक्ष्य सिद्धांत में महत्व है। तो किसका महत्व है पर्सपेक्टिव में? दूरदृष्टि लघुता का भी है, मतलब दूर कोई भी पेंटिंग हमने दूर से बनानी है तो दूर से ड्राइंग, फिर पास पास जाते जाते फ्रंट आते आते और बड़ा होता रहता है। दूसरा लाइट और शेड के बारे में बात हो रही है, प्रकाश एवं रंग, तो प्रकाश एवं रंग का भी यूज़ है, वायवीय परिप्रेक्ष्य है ये। विलियम बिंदु और क्षितिज रेखा, तो जब हम लैंडस्केप बनाते हैं तो क्षितिज रेखा और विलियम बिंदु का यूज़ करते हैं, तो राइट आंसर डी, उपयुक्त सभी। कला क्या है? व्हाट इज पेंटिंग? तो प्रकृति का चित्रण, भाव का चित्रण, प्राणियों का चित्रण, ये कला की अनुभूति से परिपूर्ण चित्रण। तो राइट आंसर होगा डी, कला की अनुभूति से परिपूर्ण चित्रण। रस का अर्थ है, तो देख लेते हैं रस का अर्थ क्या है। अच्छी कलाकृति, कलाकृति में दर्शित भाव, कलाकृति का विषय, दर्शन के मन में उत्पन्न आनंद एवं अनुभूति। तो राइट आंसर डी होगा। रस का मतलब सिद्धांत यही तो होता है कि दर्शन जो सामने वाले हैं, जो आर्ट हमारे अंदर है, तो उनके अंदर भी कुछ इस तरह की पेंटिंग क्रिएट करो कि वो भी देख के हैप्पीनेस फील हो। लाइक कोई खुश है तो रस को इस तरह से अप्लाई कर दो कि वो पेंटिंग्स को देख के डिपिक्ट हो कि हैप्पी फेसेस को क्रिएट किया गया है। तो रस का अर्थ होता है दर्शन के मन में उत्पन्न आनंद की अनुभूति। सौंदर्य शास्त्र के अनुसार मतलब भाव होते हैं, तो सौंदर्य शास्त्र के अनुसार भाव कितने होते हैं? तो टोटल नौ होते हैं। तो वो जो रसा है तो उसका स्थायी भाव यहाँ पे पूछ रहे हैं। इनमें से कौन असंबद्ध है? रूप, वर्ण, भाव या चित्रकार? तो चित्रकार असंबद्ध है, क्योंकि रूप, वर्ण, भाव ये तीनों तो हम जब पेंटिंग्स बनाएंगे तो उसमें अप्लाई करेंगे, और चित्रकार क्या होता है वो उस पेंटिंग को क्रिएट करते हैं।
वात्स्यायन रचित कामा सूत्रा, कामा शास्त्र लिखा है, कामा सूत्रा कर लीजिएगा कि व्याख्या का टीकाकरण कला के षडंग का उल्लेख किसने किया? तो वो ग्यारहवीं शताब्दी में पंडित यशोधरा ने किया। तो थोड़ा डिस्क्रिप्शन देख लेते हैं। जयपुर नरेश जयसिंह प्रथम की सभा के राजपुरोहित पंडित थे पंडित यशोधरा। इन्होंने ग्यारहवीं शताब्दी में कामासूत्रा का टीकाकरण अपनी पुस्तक जयमंगला में प्रस्तुत किया है। कामासूत्रा का प्रथम अधिकरण के तीसरे अध्याय की टीकाकरण करते हुए यशोधरा ने आलेख के छह अंग बताए हैं, जिनमें है रूपा भेदा, रूपा भेदा, प्रमाण, भाव, लावण्य योजनम, सादृश्य, वर्णिका भंग। देखिए एक्चुअल में रूपा भेदा का मीनिंग ये होता है कि जब हम किसी को सामने से देख रहे हैं, अपीयरेंस ऑफ नॉलेज, और प्रमाणा का मतलब होता है एक्चुअल मेजरमेंट, किस तरह से पेंटिंग को डिपिक्ट करना है, उसका साइज, प्रोपोर्शन, भाव उसके एक्सप्रेशन को कि वो सैड है ये हैप्पी है, इस तरह का कैप्चर करना होता है। लावण्या, लावण्या मतलब ग्रेसफुल ब्यूटी, कि किस तरह से अट्रैक्शन क्रिएट करो पेंटिंग में। सादृश्यम सिमिलैरिटी, जो हमने पेंटिंग बना रही है वो सामने वाले जो बैठे हुए हैं फ्रंट में उससे मैच कर रहा है कि नहीं, सिमिलैरिटी को सादृश्यम करते हैं। वर्णिका भंग बोलते हैं a palette of colour scheme, कि आप किस तरह के उनके स्कीम के अकॉर्डिंग पैलेट में कलर्स पेंटिंग्स में ऐड कर रहे हो। So thanks for watching my video and best wishes for your exam.